नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel learn invest and earn में। मैं हूं आपका दोस्त अमित और आज का जो वीडियो है ये हम लोगों ने कंटिन्यूएशन किया हुआ है हमारी जो सीरीज़ चल रही है जिसमें हम लोग लोगों को बेसिक्स, एकदम बेसिक्स स्क्रैच से सिखाने की कोशिश कर रहे हैं जिनको स्टॉक मार्केट के बारे में कुछ भी आइडिया नहीं है। तो इस सीरीज़ में हमारा आज ये चौथा वीडियो है। अगर आप लोगों ने पहले तीन वीडियोज़ नहीं देखे हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, एक एक करके ऊपर फ्लैश भी हो जाएगी आई बटन पर, आप जाके देखिए। हमारी कोशिश ये है कि हम आपको स्टॉक मार्केट के बारे में सिंपल से simple language में सिखा सके, समझा सके, जिससे कि आपकी स्टॉक मार्केट की जो जर्नी है वो थोड़ी सी आसान हो जाए। आज का जो टॉपिक है ये है trend. Trend ये वर्ड आपने बहुत बार सुना होगा और इसके ऊपर हम लोग आज डिस्कशन करने वाले हैं। Trend के ऊपर डिस्कशन करने से पहले एक मैं मिथ या फिर मैं कहूँगा एक गलतफहमी या फिर एक गलत सोच जो बहुत से लोगों में स्टॉक मार्केट को लेके ये है, उन्हें लगता है स्टॉक मार्केट एक गैम्बलिंग है, एक मतलब मैं कहूँगा जुआ है। उन्हें लगता है कि हाँ मैंने आज पैसा लगा दिया तो ऊपर चला जाएगा तो मुझे पैसा मिलेगा, अगर मेरा नसीब नहीं रहेगा तो शायद मैं हार जाऊँ। तो क्या स्टॉक मार्केट एक गैम्बलिंग है? ये आज के आज के वीडियो के बाद की जो सीरीज़ है इसमें आपको ज़्यादा क्लियर में समझ में आएगा कि क्या ये सच में गैम्बलिंग है या यहाँ पर कुछ और भी चीज़ हैं जो मायने रखती हैं जिससे कि हमें मार्केट में पैसा कमाना थोड़ा सा आसान हो रहा है। तो सबसे पहली चीज़ है कि स्टॉक मार्केट में पैसा बनाया कैसे जाए। क्या आपको पढ़ाई करके पैसा बनाना है स्टॉक मार्केट में, क्या आपको गैम्बलिंग करना है? देखिए चॉइस आपकी है। बहुत लोग मार्केट में, मैं कहूँगा इनफैक्ट 90% लोग मार्केट में गैम्बलिंग करने आते हैं। उन्हें लगता है कि स्टॉक मार्केट में बस पैसा लगा दिया और रातों रात वो डबल हो जाएगा, क्योंकि वो किसी और की सक्सेस स्टोरी देखते हैं, ना कि वो ये देखते हैं कि उस व्यक्ति ने कितना अपना टाइम, पेशेंस और कितने एफर्ट्स लगाए हैं उस मार्केट को सीखने में जहां से वो पैसा कमा पा रहा है। नो डाउट स्टॉक मार्केट एक पैसे का समंदर है, आप जितना पैसा चाहो इसमें से निकाल सकते हो, इसमें कभी पैसे की कमी नहीं आएगी। लेकिन उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपको मार्केट को समझना पड़ेगा, आपको स्टडी करना पड़ेगा। अगर मैं आपसे एक सवाल पूछूं कि आप आज की डेट में इंजीनियर, डॉक्टर या फिर मैं कहूँगा टीचर या कोई भी फील्ड में आपने ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन लिया है और उसके बाद आप उस फील्ड में एक सफल, मैं कहूँगा कि एम्प्लॉय, एम्प्लॉयर या बिजनेसमैन हैं, तो क्या आपने वो रातों रात हासिल कर लिया था? क्या आप इंजीनियर, डॉक्टर या फिर कोई भी बैचलर डिग्री जो आपने ली है, क्या वो आपने रातों रात ले ली थी? नहीं, आपने अपनी एजुकेशन की जर्नी स्टार्ट की राइट फ्रॉम लोअर केजी, जहाँ से आपने ए बी सी डी की पहले शुरुआत की, उसके बाद धीरे धीरे करके आप बड़े हुए, आपने और नॉलेज गेन किया और over the period of time आपने जब 14-15 साल, 17 साल अपने लाइफ के उस पर्टिकुलर सिस्टम को दिए जहाँ से आप सीख सकते हैं, तब जाके आप एक मैच्योर्ड एम्प्लॉय, बिजनेसमैन या एम्प्लॉयर बन के निकले हैं, करेक्ट? तो उसी तरह स्टॉक मार्केट भी है। अगर आप स्टॉक मार्केट को गैम्बलिंग की तरह देख रहे हैं तो आप एक बात ध्यान में रखिए, कभी भी आप पैसा नहीं बना पाएंगे स्टॉक मार्केट में, कभी नहीं बना पाएंगे। स्पेशली अगर आप किसी और के कहने पे स्टॉक मार्केट में पैसा लगा रहे हो और खुद एनालिसिस नहीं कर रहे हो, तो ये सबसे बड़ी गलती है। शॉर्टकट में अगर पैसा कमाना है तो स्टॉक मार्केट सबसे बड़ा रिस्की प्लेयर प्लेस है, इसीलिए इसको लोग गैम्बलिंग समझते हैं। लोग ये नहीं देखते हैं कि उसमें कितने एफर्ट्स लगते हैं। आज मैं आपको बताऊंगा कि ट्रेंड क्या होता है। बहुत बार आपने बहुत लोगों के मुंह से एक, एक मैंने सुनूंगा, सुनूंगा एक फ्रेज सुना होगा, एक कहावत सुनी होगी, trend is your friend, correct? लेकिन ट्रेंड होता क्या है, ट्रेंड को हम लोग कैसे आइडेंटिफाई करते हैं? तो सबसे पहली चीज ये है कि अगर मैं स्टॉक मार्केट की भाषा में बोलूं तो ट्रेंड मतलब एक डायरेक्शन। ट्रेंड के तो कई मतलब होते हैं, लेकिन हम लोग यहां पर फोकस करेंगे सिर्फ और सिर्फ स्टॉक मार्केट से रिलेटेड। स्टॉक मार्केट में ट्रेंड मतलब डायरेक्शन, कौन से डायरेक्शन में मार्केट जा रहा है। अगर इस डायरेक्शन में जाना है तो इसके पीछे लॉजिक क्या है, इसके पीछे रीजन क्या है, और अगर मैं ट्रेंड समझने लगूं तो क्या मैं पैसा बना सकता हूं? इस सवाल का जवाब है हाँ। लेकिन किस टाइप के ट्रेंड्स होते हैं? मार्केट में तीन टाइप के ट्रेंड्स होते हैं। पहला होता है Uptrend, दूसरा होता है DOWNTREND और तीसरा होता है SIDEWAYS. मैं सीधा आपको चार्ट पे लेके चलूंगा। जो टेक्निकल चार्ट्स होते हैं, जिसके ऊपर मैंने ऑलरेडी थोड़े कुछ वीडियोस बनाए हैं पहले, उन चार्ट्स पे लेके जाऊंगा, एक एक करके आपको एक्सप्लेन करूंगा Uptrend क्या होता है, DOWNTREND क्या होता है, SIDEWAYS Trend क्या होता है। और अगर आपने ये ट्रेंड पकड़ना सीख लिया तो मैं कहूंगा कुछ हद तक, कुछ हद तक आप मार्केट को समझने लगेंगे। फिर आप सोचेंगे हाँ ये गैम्बलिंग नहीं है, इसमें आपको चीज़ों को एनालिसिस करना है, समझना है, स्टडी करना है, इसको आपको टाइम देना है, तो ही आप यहां से पैसा बना पाएंगे।
तो बिना और समय गवाए सीधा चलते हैं चार्ट्स के ऊपर और दिखाता हूं आपको चार्ट्स के ऊपर कि Uptrend, DOWNTREND और SIDEWAYS क्या होता है। तो यहाँ पर मैंने निफ्टी का चार्ट ओपन किया है। चार्ट कोई भी रही है, उस पर कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं सिर्फ आपको एग्जाम्पल बता रहा हूँ। इसकी वजह से आप चाहे निफ्टी लीजिए, सेंसेक्स लीजिए या आपका जो भी फेवरेट स्टॉक है आप वो ले सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा कि सबसे पहले Uptrend क्या होता है। Uptrend मतलब अगर कोई भी स्टॉक या कोई भी इंस्ट्रूमेंट एक चैनल में चलता है, जैसे कि अगर मैंने इस लो से यहाँ पर एक लाइन खींच दी और यहाँ से एक मैंने लाइन खींच दी, तो आपको दिखाई पड़ेगा मार्केट में जो ऊपर नीचे की मूवमेंट्स आ रही है ना, वो इस तरह की मूवमेंट्स आ रही है। ये देखिए, तो अब इसको हम लोग ट्रेंड कहते हैं। अब ये Uptrend क्यों है, इसके पीछे का आंसर ये है कि यहाँ पर एक बार लो लगा है, यहाँ पर एक बार हाई लगा है, फिर यहाँ लो लगा, फिर यहाँ पर हाई लगा, और ये सीरीज जो है वो चलती रही। मार्केट दिल की धड़कन की तरह ऊपर नीचे चलता है। इसी तरह से हम लोग high low high low high low के बीच में घूम रहे हैं। लेकिन अगर आप देखोगे तो ये वाला जो लो है वो इस लो के नीचे है, मतलब यहाँ की जो वैल्यू है वो समझ लीजिए 9200 है, तो यहाँ की जो वैल्यू निकल के आ रही है वो 9600 है। उसी तरह यहाँ का जो हाई है ये आप पकड़ लीजिए 10400 है, तो ये वाला जो हाई है इसकी वैल्यू 11000 है। जस्ट एग्जाम्पल, ये वाले की वैल्यू 11200 है, ये वाले लो की वैल्यू 10000 है। तो जब ये वाले लो, ये जो पहला लो है, अगर इस लो से ऊपर नेक्स्ट लो बनता है और इस लो के ऊपर नेक्स्ट लो बनता है, तो इसे कहते हैं हायर लोज। मतलब ये लो के ऊपर ये वाला लो बना है, इसीलिए इसको कहेंगे हायर लो, एच एल, इसको भी एच एल कहेंगे। तो हायर लोज, और अगर ये हाई के ऊपर यहाँ पर हाई बनता है और इस हाई के ऊपर ये वाला हाई बनता है, तो इसे हम कहेंगे हायर हाइज। थोड़ा सा ड्राइंग को क्लियर करता हूँ, फिर समझाने की कोशिश करता हूँ। देखिए, ये एक ट्रेंड बन गया है, ये एक चैनल बन गया है। आपको ये आइडेंटिफाई करना है कि क्या मेरा लो वन जो है वो लो टू से नीचे है या नहीं है। अगर है तो फिर ये मेरा हायर लो बन गया है। क्या मेरा लो टू मेरे लो थ्री से नीचे है? तो हाँ, मेरा लो थ्री से नीचे, लो, लो टू मेरा लो थ्री से नीचे है, तो हाँ ये मेरा हायर लो हो गया है। उसी तरह क्या मेरा एच वन के मेरे एच टू से नीचे है? यस। क्या मेरा एच थ्री से नीचे है? यस। क्या मेरा एच फोर से नीचे है? यस। तो जब आपके हायर हाइज बनते हैं और हायर लोज बनते हैं तो उस टाइम हम इसे कहते हैं Uptrend.
इसे हम लोग क्या कहते हैं, UPTREND. UPTREND को ट्रेड करने का तरीका अलग होता है। जैसे कि जब भी मार्केट लोअर हायर हाइज और हायर लोज बनाता है, तो जब भी मार्केट अपने सपोर्ट के पास आता है, लो के पास आता है, तो यहाँ पर आप बाय कर सकते हैं और ऊपर की तरफ अपना स्टॉप लॉस ट्रेल कर सकते हैं। ये स्पेशली स्विंग प्लेयर जो छोटे अवधि के लिए प्लेइंग करते हैं, मार्केट में पैसा लगाते हैं, वो लोग इस तरह की टेक्निक यूज करते हैं। तो UPTREND में अगर आप रहोगे तो मार्केट ऊपर चलता रहेगा। UPTREND मतलब मार्केट ऊपर की तरफ शिफ्ट हो रहा है, नीचे से अब लोज जो है वो ऊपर शिफ्ट हो रहे हैं। तो ये था UPTREND. अब आते हैं हम लोग DOWNTREND की तरफ। DOWNTREND क्या होता है? यहां पर मैंने वापस से कंसिडर किया कि ये मैंने दो पॉइंट जोड़ दिए, यहाँ पर ये वाला पॉइंट जोड़ दिया। अब मैं यहाँ पर देखता हूँ तो यहाँ पर मार्केट फिर से दिल की धड़कन की तरह ऊपर नीचे कर रहा है और मार्केट में एक तरह की मूवमेंट आ रही है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो मेरा ये आ गया एच वन, मतलब ये मेरा हाई वन आ गया, ये मेरा हाई टू आ गया, ये मेरा हाई थ्री आ गया, ये मेरा हाई फोर आ गया। वैसे ही ये मेरा लो वन आ गया, ये लो टू और ये लो थ्री। अभी आपने UPTREND में देखा था कि आपके जो लोज हैं वो ऊपर की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं और आपके हाइज भी ऊपर की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, इसलिए हम लोग उसे UPTREND कहते हैं। DOWNTREND में क्या होता है, आपके हाइज जो हैं वो नीचे की तरफ शिफ्ट होते हैं। मतलब आपके अगर हाई की, ये वाले हाई की वैल्यू अगर ग्यारह हज़ार है तो आपके ये वाले हाई की वैल्यू जो है वो उससे कम रहेगी, हो सकता है दस हज़ार आठ सौ रहे। और उसी तरह लो की वैल्यू अगर ये दस हज़ार तीन सौ है तो यहाँ पर हो सकता है लो टू की वैल्यू दस हज़ार रहे। तो आपके लोस की वैल्यू जो है वो घटती जाती है, उसी तरह आपके हाई की वैल्यूज भी घटती जाती है और इसीलिए हम लोग इसे कहते हैं लोअर हाइज और लोअर लोज। कई बार आप मेरे वीडियोस में सुनते होंगे ये चीज़ों को कि मैं बहुत बार कहता हूँ UPTREND में है हायर हाइज लगा रहा है, या DOWNTREND में है लोअर हाइज लगा रहा है, लोअर लोज लगा रहा है। तो जब लोअर लोज लगते हैं कंटिन्यूअसली तो हम कहते हैं मार्केट या फिर वो स्टॉक DOWNTREND में आने लगा है, और या उसके अगर लोअर हाइज भी लगते हैं तो हम कहते हैं कि वो DOWNTREND में आने लगा है। इसे हम लोग कहते हैं DOWNTREND. DOWNTREND बहुत ही आसान है, देखिए समझने में इजी है। मार्केट को अगर आप समझोगे तो मार्केट में बहुत पैसा है, अच्छे से बना पाओगे। यहाँ वहाँ किसी के टिप प्रोवाइडर के चक्कर में मत पड़िए, उनसे दूर रहिए। पैसा आपका है, लूज होगा तो आपका होगा, उन्हें कुछ नहीं, उनका कुछ नहीं जाता है। आप समझिए, आप सीखिए। तो अभी तक ये हो गया UPTREND अभी और DOWNTREND. अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है डेफिनेटली लाइक दबाते जाइए, चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। अब हम लोग आते हैं SIDEWAYS की तरफ। SIDEWAYS एक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट और मैं कहूँगा कि सबसे ज़्यादा पेशेंस टेस्टिंग वाला काम होता है SIDEWAYS. SIDEWAYS मार्केट जो होता है वो बहुत जल्दी से समझ में नहीं आता है, थोड़ा सा टाइम लगता है SIDEWAYS मार्केट को समझने के लिए। लेकिन जैसे जैसे आप मार्केट में अपना टाइम इन्वेस्ट करोगे तो आपको चीज़ें समझ में आने लगेंगी। अब यहाँ पर देखिए कि यहाँ पर मैंने ये हाई टू हाई और लो टू लो बना दिया। अब आपको ये समझ रहा है कि ये मार्केट का हाई है और ये मार्केट का लो है इस पीरियड के लिए। तो इस बीच आप देखोगे तो यहाँ पर आपका एक लो लगा, फिर हाई लगा, फिर लो, फिर हाई, फिर लो, फिर हाई। मार्केट क्या हो गया, मार्केट एक स्प्रिंग की तरह एक रेंज में फंस गया है, जहां पर इसके लोज जो हैं वो प्रीवियस लोज की तरह ही हैं और हाइज भी इसके प्रीवियस हाइज की तरह हैं। तो ना इसके हाई ब्रेक हो पा रहे हैं, ना इसके लो ब्रेक हो पा रहे हैं। जब भी मार्केट एक SIDEWAYS जोन में जाता है और उसके बाद जब एक ब्रेकआउट निकलता है, देखिए यहाँ पर एक ब्रेकआउट आ गया है, तो मार्केट में एक अच्छी खासी मोमेंटम आती है। चाहे SIDEWAYS के बाद ऊपर की तरफ मार्केट निकले या नीचे की तरफ, जिस भी डायरेक्शन में मार्केट तोड़ेगा उस डायरेक्शन में एक अच्छी खासी मूवमेंट आपको नजर आती है। इस चीज को हम लोग कहते हैं SIDEWAYS. बहुत ही आसान है। अगर ये तीन चीजों पर भी आप अगर गौर फरमाएंगे तो आपको चीजें समझ में आने लगेंगी कि मार्केट में किस तरह का मूवमेंट हो रहा है, मार्केट UPTREND है, DOWNTREND है, SIDEWAYS है, और उस हिसाब से फिर आपको ट्रेडिंग करने में थोड़ा सा आसानी होगी। तो ये था TREND क्या होता है, TREND आइडेंटिफाई किस तरह करते हैं, कौन-कौन से ट्रेंड्स होते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स और कलीग्स के साथ भी शेयर कीजिए, क्योंकि मार्केट में देखिए बहुत लोग हैं ना यहाँ वहाँ भटक गए हैं, किसी टिप प्रोवाइडर के चक्कर में पड़े रहते हैं और खुद एनालिसिस नहीं कर पाते हैं। मेरा इंटेंशन यही है कि ये जो पूरी सीरीज है, सीरीज आप फॉलो कीजिए, आपको 50% मार्केट यहाँ पर समझ में आ जाएगा। Okay friends, so thanks for watching the video. Keep learning, keep investing and keep earning. जय हिंद।